Animation में फ्रेम होता क्या है, ये कैसे वर्क करता है, इसका यूज़ होता क्यों है और कैसे होता है। I hope आप लोगों ने पिक्चर बुक एनिमेशन तो देखा होगा। जिन जिन को नहीं पता, इस टाइप के बुक में हर एक पेजेज में एक अलग अलग सीन होते हैं, उन सबको एक साथ चलाया जाता है तो ये एज अ इल्यूज़न मूवमेंट की तरह काम करते हैं। अब आप लोग मुझसे पूछोगे, अरे ये सब बताने की ज़रूरत क्या है, डायरेक्ट ये बता देना कि फ्रेम होता क्या है। रुको मैं बताता हूँ। पिक्चर बुक की एक पेज को एक फ्रेम बोलेंगे, वैसे ही दूसरे पेज को दूसरा फ्रेम। फैक्ट नंबर वन, क्या आपको पता है एक चौबीस सेकेंड की एनिमे बनाने के लिए पंद्रह हजार फ्रेम लगते हैं? ये लगभग कुछ ऐसा दिखता है। यही चीज़ कंप्यूटर में भी सेम है। कंप्यूटर में आने वाले सॉफ्टवेयर जैसे KRITA और बाकी में भी सेम है। उसमें भी एनिमेशन के लिए बहुत सारे फ्रेम होते हैं, हर एक एक फ्रेम में एक एक ड्रॉ की जाती है और इन सबको सिक्वेंसली चलाया जाता है तो एक एनिमेशन बनता है। इवन एनिमे बनाने में भी यही प्रोसेस का यूज़ होता है। मैं यही चीज़ आपको एक एग्जांपल के साथ समझाता हूँ। हम इस चीज़ को टू डी एनिमेशन के एग्जांपल से बताते हैं। टू डी एनिमेशन में भी दो टाइप होते हैं, एक होता है वेक्टर एनिमेशन और एक ट्रेडिशनल एनिमेशन। देवी और सज्जनों, इन्हें शॉर्ट में समझ लीजिए। ट्रेडिशनल एनिमेशन मतलब पेन और पेपर में बनने वाले, और वेक्टर एनिमेशन इसे ग्राफिक्स टैबलेट के थ्रू एनिमेशन सॉफ्टवेयर में बनाया जाता है। सॉफ्टवेयर जैसे KRITA, पिक्चर बुक एनिमेशन भी ट्रेडिशनल एनिमेशन का टाइप है और इसके हर एक एक पेज को हम एक एक फ्रेम बोलते हैं। एनिमे डिजिटल या वेक्टर एनिमेशन का टाइप है और इसके भी हर एक सीन को अपन एक फ्रेम बोलते हैं। अभी भी वो लोग हैं जिन्हें समझ में नहीं आया है कि एनिमेशन के अंदर फ्रेम क्या होते हैं, उन्हें एक बेसिक एग्जांपल के साथ समझा देते हैं। इस पिक्चर में चार पोजेस हैं। पहले पोज में उसका पाँव आगे है जो कि है कॉन्टैक्ट पोज। दूसरा है डाउन पोज जिसमें उसका पाँव झुका हुआ है और एक पीछे है। तीसरा है पासिंग पोज जिसमें इसके दोनों पाँव एक दूसरे से पास होके निकल रहे हैं। And the last not the least up pose, इसमें उसका एक पाँव झुका हुआ है और एक पाँव ज़मीन में है।
ये सारे पोजेस हैं और इन सबको एक साथ चलाया जाता है तो ये एज आ एनिमेशन काम करते हैं। कॉन्टैक्ट, डाउन, पासिंग, अप, ये सारे भी एक फ्रेम है जिन्हें लाइन बाय लाइन रखा जाए तो एक एनिमेशन बनता है। इस वीडियो में जिस भी सॉफ्टवेयर या फिर किसी भी गैजेट की बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चाहो तो बाय कर सकते हो। अगर आप चाहते हो ऐसी और वीडियो देखना, मुझे यानी एम एम ट्वेंटी को सब्सक्राइब करो, जो कि एक बहुत बढ़िया बात है। क्या वीडियो ख़त्म, भागो यहाँ से।